नमस्कार मैं पंकच पांडे देख रहे हैं आप न्यूजरन भारत और हाजी लेकर प्राइम न्यूज़ अट 7 पीम तो बढ़ते एड्लाइंस के बाद खबरों की उर चगदरपुर में पोलिस और सेर्पेप की टीम को बड़ी काम्याबी मिली है गुलगिरा के कुईडा देवा मब्री सडक से बरामद हुआ है आईटी केन बम जगवार की टीम ने विस्पोट कर इस बम को नस्ट किया है बड़ी खबर लगतार सर्च ऑपरेशन भी चल रहा है नक्सलों के खिलाप और इसी कड़ी में सुरक्षा बलो को निशाना बनाकर रखेगे सकेन बम को सतरक्ता की वज़ाद से सुरक्षा बलो ने ढूड लिया और इसके बाद इसे नस्ट किया गया है बड़ी खबर जगवार के टीम ने विस्पोट कर केन बम को अब नश्ट भी कर दिया है तो नक्सलों के खिलाप चलाया जारे अभ्यान में पुलिस को ये ताम्यावी मिली है कुईड़ा और देवामरी सडक पर ये केन बम मिला था इसे पुलिस ने नश्ट कर दिया है तो पतादे के लगाता से अरपेप्य टीम और पुलिस के और से सयुक्त ऑपरेशन के जरिये नक्सलियों को घेरने की कोशिस की जारती सर्च ऑपरेशन चल रहा था और इसी करड़ी में सुरक्षा बलो को ये केन बम मिला इस टीम में पुलिस और सेर्फेप की टीम थी और इसके बाद इस केन बम को नश्ट क्या गया है आईडी से बना था ये केन बम आईडी के समल क्या गया था इस पूटर के तौपर सेर्फेप में लेकिन समय रहते इसे धूल लिया गया इस पर नजर पड़ गई सुरक्षा बलों की और फिर स्यार्फिप की टीम ने जगवार को जो टीम दे स्यार्फिप की उसने इसे नश्ट कर दिया विस्पोर्ट करने के बाद बता दे आको के जार्कन के अलग-अलग हिसों में सुरक्षा बलके जवानों की और से लगतार सर्च ऑपरेशन चलाये जा रहे हैं जंगलों में और उनी इलाकों में जहाँ पर नकसलियों के आने जाने या उदर से गुजनने की सूचना मिलती है और एक अभ्यान के तौर पर ये लगतार जा रही है और इसी कड़ी में कई बार पुलिस को बड़ी सफलता मिलती है हलाके कई बार जो नकसलियों पर नकसलियों के खिलाब जो लड़ाई है वो अपने आखरी पड़ाओ के और बढ़ रहा है और पुलिस का ये मानना है कि कुछी दिनों में कुछी महीनों में नकसलियों का हम समूल नास कर देंगे बड़ी खबर एहम खबर चगदरपुर से इस वक्त की तो बतादे कि पश्यमी सिबुम के बहुत सारे जो इलाके हैं वो नकसल प्रभावित हैं चाये वो चगदरपुर का हिस्सा हो जाए गुलकरा का हिस्सा हो जाए या सारंडा के वन हो जाए ये तमाम इलाके जो ऐसे हैं और ये नकसलियों के लिए एक सुरक्षित आश्रणे की तौर पर जाने जाते रहे हैं तो क्यए गने जंगल होने के वाजसे नकसली इन जंगलों का फायदा ठाते हैं कई बार सुरक्षय वulsion को चक्मा δेते हैं तो कई बार इन जंगलों में एम्बुस लगा कर सुरक्षावल के जवानों को घेर भी लेते हैं कई बार हमारे जवान भी कालकवलित हुए हैं शहीद हुए हैं इन नकसलियों के नापाक मनसुवे की वज़ से लेकिन इस वक्त जो सुरक्षावल के हमारे जवान है उन्होंने पूरी तरीके से दविश्ट दे रखी है और नकसली भागने को मजबूर हैं बहुत सारे नकसली इस दबाव के आगे जुग गया है सरेंडर किया है कुछ नकसली को पकड़ा भी गया है लेकिन अब पुलिस इस करवाई को बहुत तेज करते हुए नकसलीों को एक सिमित क्षित्र में सिमित करने की कोशिस में जूटी है और इसने लगतार सर्च आपरिश चला जाते हैं और इसमें CRPF के जवान और उस्तानिय पुलिस का सयोग रहता है बड़े ख़बर एम ख़बर और इसी कड़ी में पुलिस और सुरक्षा बलो को निशाना बनाते वे एक ID विस्पोर्ट को वाला केन बम रखा गया था लेकिन नजर पढ़ गई सुरक्षा बलो की और समय रहते कि कोई बड़े दुरघटना होती कोई बड़ा हाथसा होता इस केन बम को नश्ट कर दिया गया तस्विर आपको दिखारे कैसे नश्ट किया गया है इस तस्विर को आपको दिखाते कि कैसे इस केन बम को नश्ट कि आ गया है एक बार और तस्विर आपको दिखा लेते हैं